बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोअर Course PPC दफ़ा में सौ, एक सौ सात, एक सौ नौ और एक सौ छियालीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस और एक सौ उनचास पढ़ेंगे इस लेक्चर में। आपने दफ़ा में सौ और एक सौ नौ, एक सौ सात, एक सौ नौ, एक सौ छियालीस, सैंतालीस, ये तो आपने बी वन कोर्स में भी पढ़े हैं, लेकिन लोअर कोर्स में जब आप कानून को पढ़ोगे ना तो उसमें थोड़ी सी डिफरेंसेस होती है। वो एक बार आइंस्टाइन अपनी एक क्लास को फ़िज़िक्स का एक चैप्टर पढ़ा रहा था, तो उसके जो साथ असिस्टेंट था उसने कहा कि जी ये तो आप पढ़ा चुके हैं इस क्लास को पिछले साल, यही चैप्टर तो आप पढ़ा चुके हैं। तो आइंस्टाइन ने कहा कि yes I know, the chapter is the same but the meaning has changed, कि हाँ ये वही चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन अभी इसकी जो मीनिंग्स हैं ना वो तब्दील हो चुकी। वो मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ना कि कुरान की को ना चार कैटेगरीज में लोग पढ़ते हैं और सीख सकते हैं। पहली कैटेगरी जो है ना, पहली स्टेज जो है ना, वो आम लोगों के लिए, एक आम आदमी जो कुरान को पढ़ता है तो कुछ और मीनिंग लेता है, आलिम जब पढ़ता है तो कुछ और मीनिंग लेता है, जब आम एक मौलवी पढ़ता है तो एक और मीनिंग लेता है, लेकिन जब सूफी पढ़ता है ना तो उसकी मीनिंग्स मुकम्मल अलग होती। तो आप लोग जब लोअर में भी ये दफात पढ़ोगे ना तो ये इसकी मीनिंग थोड़ी डिफरेंट होगी। कैसे डिफरेंट होगी? थोड़ी डेप्थ आ जाएगी इसमें। अभी आपने थोड़ा डेप्थ में अभी जाना है, क्योंकि जैसे जैसे आप पुलिस में सीनियर लेवल पे जाते हैं तो आपको फिर एक विजडम चाहिए होते हैं चीज़ों को देखने के लिए, एक प्रोफेशनल विजडम चाहिए होते हैं। तो आपने ये जहन में नहीं रखना है कि जी ये तो मैं पढ़ चुका हूँ बी वन में। यस, आप पढ़ चुके हैं, लेकिन जब आप लोअर कोर्स में पढ़ोगे तो इसमें थोड़ी सी डिफरेंसेस होगी, आपको ख़ुद भी इसका अंदाज़ा होगा। दफ़ा निन्यानवे में चार बातें बताई गई हैं हक हिफाजत खुद इख्तियारी PPC दफ़ा निन्यानवे में कि चार ऐसी सूरत है कि जिसमें आपको हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल नहीं। हक हिफाजत खुद इख्तियारी क्या है? प्राइवेट डिफेंस, यानी आप अपनी जान की हिफाजत के लिए ना किसी दूसरे शख्स को हलाक नहीं कर सकते। कब? चार सूरतें। पहली, जब आपको मौत का ख़तरा ना हो या ज़रर शदीद का ख़तरा ना हो, कोई शख्स आप पर ऐसा हमला कर रहा है जिससे आपकी ना तो मौत वाक़ हो सकती है ना आप शदीद ज़ख्मी हो सकते हैं, तो फिर आप उस शख्स को हलाक नहीं कर सकते। दूसरा, कोई शख्स जो है ना वो वो एक सरकारी मुलाजिम है और अपनी ड्यूटी के एतबार से वो काम कर रहा है। कैसे? दफ़ा सौ में आपको कहेंगे कि जी अगर कोई शख्स आपको उठा के लेके जा रहा हो ना तो आप उसके ख़िलाफ़ हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल कर लो, आपको हासिल है, मार दो उसको। लेकिन नन्नवे में कह रहे हैं ना कि अगर वो सरकारी मुलाजिम है और उसकी ड्यूटी यही है तो फिर आप उसको नहीं मार सकते। पुलिस वाले आके किसी को उठा के लेके जाते तो दफ़ा सौ की ज़िमन तो ये कह रहे हैं कि कोई आपको हब्स बेजा में रखना हो तो आप उसको उठा मारो। तो नन्नवे में आपको मना किया गया कि आप सरकारी मुलाजिम को जिसकी ये ड्यूटी हो तो उसके ख़िलाफ़ कोई हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल नहीं है। लेकिन इसमें मैं एक, एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, अगर सरकारी मुलाजिम भी आपको हलाक कर रहा हो तो आप उसको भी, उसके ख़िलाफ़ भी आपको हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल है जब आपको हलाक कर रहा हो तब। तीसरी ज़िमन में ऐसे है ना, दूसरी और तीसरी तकरीबन इसमें इसकी इसमें सेम है, ये तो बी वन में अलग अलग थी, यहाँ पर उसको सेम बताया गया कि सरकारी मुलाजिम नहीं है, सरकारी मुलाजिम ने किसी प्राइवेट शख्स को एक काम सौंपा है तो उसको भी यही प्रोटेक्शन हासिल है। यानी सपोज़ जज ने जो है ना एक आम शख्स को भेज दिया किसी शख्स को अरेस्ट करने के लिए, तो उसके ख़िलाफ़ भी फिर ये हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल नहीं, कानून ने अगर उसको मुकर्रर कर दिया है। और इसमें एक लफ्ज़ है कि अगर वो कानून के लिहाज से ठीक ना हो, ठीक ना हो का मतलब ये कि सपोज़ पुलिस वाले आ गए जी, वो प्राइवेट गाड़ी में आ गई, तो आप ये नहीं कह सकते कि इसके पास तो सरकारी गाड़ी नहीं थी तो मैंने इसी वजह से गोली चलाई। या पुलिस की पार्टी में दो लोगों ने यूनिफॉर्म नहीं पहनी थी तो आप ये नहीं कह सकते कि जी उनकी यूनिफॉर्म ठीक नहीं थी या उसने थाने से रवानगी नहीं की थी वगैरह वगैरह। तो ये इस किस्म के कोई एक्सक्यूज़ नहीं चले। चौथा जो ज़िमन है वो ये है कि आप किसी को इतनी नुकसान पहुंचा सकते हैं ना जितनी आपकी हिफाजत के लिए ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर कोई शख्स आपको मारना चाहता है, उसके हाथ में खंजर है, आपने उसको पकड़ लिया, खंजर आपने ले लिया, दो थप्पड़ मार दी, तो अभी तीसरा थप्पड़ आप नहीं मारोगे, बस हो गया, आप बच गए। तो इतनी ही आप उस शख्स को नुकसान पहुंचा सकते हैं जितनी आपकी हिफाजत के लिए ज़रूरी है। सपोज़ एक शख्स ने वेपन उठाया आपको मारने के लिए, आपने उसको एक हाकी से आपने उसके सर पे मारा तो उससे वेपन गिर गया, आप वेपन आपके कब्ज़े कब्ज़े में आ गया, तो अभी आप उसको मज़ीद पांच हाकी और नहीं मार सकते इसके सर पे कि आपने जुर्रत क्यों की, तो जुर्रत की सज़ा आप नहीं दे सकते, जुर्रत की सज़ा कानून देगा, उसके ख़िलाफ़ तीन सौ चौबीस का पर्चा कटेगा और कानून उसको सज़ा देगा, तो आप उसको मज़ीद नहीं मार सकते। तो दफ़ा नन्नवे की चार ज़िमन का यही मकसद। पहले ज़िमन में कह रहे हैं कि आपको जब मौत का ख़दशा ना हो, आपको ज़रर शदीद का ख़दशा ना हो, तो आप किसी को हलाक नहीं कर सकते। अगर सरकारी मुलाजिम अपनी ड्यूटी के एतबार से कोई काम कर रहा हो तो उसके ख़िलाफ़ भी आप हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल नहीं। अगर किसी सरकारी मुलाजिम ने किसी प्राइवेट शख्स को ये ड्यूटी सौंपी है तो उसके ख़िलाफ़ भी हासिल नहीं। अगर सरकारी मुलाजिम से आपको मोहलत या आप, आपके पास इतना टाइम है कि आप पुलिस से मदद ले सके, सरकारी मुलाजिम से मदद ले सके, फिर भी आपको हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल नहीं। कैसे, ये कैसे हो सकते हैं? किसी शख्स ने आपको कॉल की कि मैं आ रहा हूँ आपको मारने, अगर आप मर्द के बच्चे हो ना तो अपने घर में टिके रहो, और आपने कहा कि ये लो जी मैं इधर ही बैठा हूँ, अगर आपके अंदर हिम्मत है तो आ जाओ। वो शख्स ना पचास किलोमीटर दूर बैठा है और पचास किलोमीटर दूर उसने जो है ना गाड़ी स्टार्ट करके आपके पीछे चल पड़ा और आप उधर ही बैठे हो, तो अभी वो शख्स आ गए तो अभी आपको हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल नहीं। आपको चाहिए आप पुलिस को इन्फॉर्म कर दे कि फलाना शख्स मुझे मारने आ रहा है, या आप और तरीके कर सकते हैं, तो तब भी आपको हासिल। लास्ट में ये कह रहे चौथे ज़िमन में कि आप उतनी ही नुकसान पहुंचा सकते हो जितना आपको बच, आपकी बचाने के लिए ज़रूरी हो, ज़्यादा नहीं। ये तो वो चार सूरतें हैं जिनमें आपको हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल नहीं। अभी छः ऐसी सूरतें हैं जिनमें आपको हक हिफाजत खुद इख्तियारी हासिल है, आप किसी शख्स को हलाक कर सकते हैं। कब? छः सूरत, जब आपको ऐसे हमला, आप पर ऐसा हमला हो रहा है ना जिससे या तो आप मर सकते हैं, यानी आपकी जान जा सकती है तो आप उस शख्स को हलाक कर सकते हैं। अगर ऐसा हमला है जिससे आप ज़रा शदीद आपको पहुंच सकती है, आपको सीरियस इंजरी हो सकती है, तो तब भी आप उस शख्स को हलाक कर सकते हैं। अगर वो शख्स आपको किसी शख्स पर ज़िना बिल जबर के इरादे से हमला कर रहा हो, रेप कर रहा हो किसी शख्स का, किसी एक शख्स किसी दूसरी खातून की रेप कर रहा, तो उस खातून के पास ये इख्तियार है कि उस शख्स को गोली मार दे। तीसरी, चौथी में किसी मर्द के साथ इस तरह कोई अमल हो रहा हो, खिलाफ वज़ा पितरी हो रही हो, अननेचुरल सेक्स हो रहा हो, लस्ट हो रहा हो, तब भी ये इख्तियार हासिल। पांचवी, अगर आपको किडनैप कर रहा हो, अबडक्ट कर रहा हो, भगा के लेके जा रहा हो, तब भी आप कर सकते हैं। छठी, जब आपको हब्स बेजा में लेके के लेके जा रहा हो, अभी एक शख्स आपको अगवा नहीं कर रहा, लेकिन आपको आप समझ रहे हैं ना कि अगर मैं इसके पास चला गया ना तो मैं इसके कब्ज़े में जाऊंगा और फिर मैं अपने इख्तियार में नहीं रहूँगा, फिर मैं उसके कंट्रोल में जाऊँगा, तो फिर भी आपको इख्तियार है कि उस शख्स को आप हलाक कर दें। इस इन छह सूरतों में आप किसी दूसरे शख्स को हलाक कर सकते। अगर आप किसी शख्स को हलाक करोगे ना तो आपने कोई जुर्म भी नहीं किया। अच्छा, अभी जो इसमें जो मेन कंसेप्ट है ना, कंसेप्ट को समझने की कोशिश करें। कंसेप्ट ये है ना कि जब आपकी ज़िंदगी को ख़तरा शुरू हो जाए, आपकी ज़िंदगी को, आपकी इज़्ज़त को, तो हक हिफाजत खुद इख्तियारी शुरू हो जाती। जब वो ख़तरा ख़त्म हो जाता है तो हक हिफाजत खुद इख्तियारी ख़त्म हो जाती। मिसाल के तौर पर एक ख़ातून पर एक शख्स ने ना ज़िना बिल जबर के इरादे से हमला कर दिया। ख़ातून ने उस शख्स को धक्का दे दिया, बाहर चली गई, बाहर से वेपन उठा के आ गई, उस शख्स को गोली मार दी। अदालत ने कहा जी इसने तीन सौ दो कर दिया, मर्डर कर दिया, इंटेंशनल मर्डर। क्यों? जब खातून बाहर चली गई ना तो फिर और भी थोड़ी भाग सकती थी। ये इंतकाम लेने के लिए नहीं है दफा सौ, ये कानून हाथ में लेना हो गया। ये सिर्फ अपनी जान और अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए ये अख्तियारात कानून ने दी। अच्छा, पुलिस कहाँ पे गलतियाँ करते हैं? आपने रिसेंटली वीडियोस भी देखी होंगी कि पुलिस वाले सोच रहे हैं कि जब तक किसी ने हम पर फायर न किया हो ना तो हम फायर नहीं कर सकते, जो कि सरासर गलत कंसेप्ट है। जब आपकी ज़िंदगी को ख़तरा महसूस हुआ ना आपको, तो आप दूसरे शख्स को मार सकते। अभी एक शख्स ने आपके सर पर पिस्टल रखा और आप समझ रहे हैं कि ये मुझे गोली मार रहा है, लेकिन उस शख्स के पिस्टल में कोई बुलेट नहीं है, लेकिन आपको ये नहीं पता, उस शख्स को पता है, आप उसको मार सकते। अच्छा, दूसरी सिचुएशन समझो, एक शख्स ने आपके सर पर पिस्टल रखा, आपको पता है कि इसके अंदर बुलेट नहीं है, उस शख्स को नहीं पता जो आपके सर, जिसने आपके सर पर पिस्टल रखा है, तो आप अभी उसको हलाक नहीं कर सकते, क्योंकि एक्चुअल में आप तो आपकी लाइफ को थ्रेट ही नहीं है, एक्चुअल ख़तरा नहीं है। तो हक हिफाजत खुद इख्तियारी तब तक है जब तक आपकी ज़िंदगी को ख़तरा है। जब ख़तरा ख़त्म हो गया, हक हिफाजत खुद इख्तियारी ख़त्म हो। किसी शख्स ने आप पर सौ राउंड फायर की, सौ बुलेट आपके आसपास लगी, लेकिन उस शख्स के पास अमुनिशन ख़त्म हो गया। जैसे आप वो सामने आ गया, उसने फिल्म में जो होता है ना कि वो आखिर में जब हीरो और विलन फाइट करते हैं तो जब दोनों एक दूसरे पर पिस्टल एम करते हैं तो दोनों के पास कारतूस ख़त्म हो जाते हैं, तो फिर दोनों पिस्टल फेंक देते हैं और ख़त्म की लड़ाई शुरू कर देते हैं। तो जब किसी शख्स ने अगर आप पर सौ राउंड फायर भी किया हो ना, लेकिन अभी उसके पास कोई बुलेट नहीं है, तो आप उसको मार नहीं सकते, आप उसको हलाक नहीं कर सकते, क्योंकि अभी आपकी ज़िंदगी को ख़तरा नहीं। ये अलग बात है अगर आप समझ रहे हैं कि वो मुझे किसी और चीज़ से मारेगा, खंजर से मारेगा या फिर है, लेकिन जब आपकी ज़िंदगी को ख़तरा नहीं है ना, तो आपके पास हक हिफाजत खुद इख्तियारी नहीं है, क्योंकि कानून तो हाथ में आपने नहीं लेना है, कानून को आपने किसी को सज़ा तो नहीं देनी, आपने सिर्फ अपनी ज़िंदगी बचानी, सज़ा कानून ने देना है, इंतकाम आप नहीं ले सकते, बदला आप नहीं ले सकते, आप सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए दफ़ा सौ का इस्तेमाल कर सकते। तो ये हो गया दफ़ा सौ। I hope कि कंसेप्ट आपको क्लियर हो चुका। पुलिस वाले गलती क्या करते हैं, पुलिस वालों का ख्याल होता है ये एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, एक सोशल माइंड है, एक सोशल थिंकिंग है, एक अन सोशल अनकॉन्शियस है, सबकॉन्शियस है कि जी जब तक पुलिस वालों पे फायर ना करें ना, पुलिस वाले किसी पे फायर नहीं कर सकते। कानून उलट है, कानून कहता है पुलिस वाले को भी, आम शहरी को भी फायर की कोई ज़रूरत नहीं। जब आपकी ज़िंदगी को ख़तरा हो मार दो, आप पहले मार दो उसको, ये आपको कानून इजाज़त देता है। लेकिन हमारी जो सोशल कंडीशनिंग हुई है ना, उसके हिसाब से हमारे बहुत से पुलिस के जो जवान हैं वो शहीद हो जाते हैं, क्योंकि वो यही सोच रहे होते हैं कि जी अभी तक तो मुझे मारा नहीं है, मुझ पर फायर नहीं हुआ है, तो मैं कैसे मारूं। तो आपकी ज़िंदगी को ख़तरा तो है, अगर है तो फिर आपके पास हक़ हिफाज़त खुद इख्तियारी है। ये हो गया जी आपके दफ़ा निन्यानवे और सौ। I hope ये क्लियर हो चुका हो। Let me repeat दफ़ा सौ। दफ़ा सौ आपको ये इख्तियार देता है कि जब आपकी ज़िंदगी को ख़तरा हो तो आप किसी दूसरे शख्स को हलाक कर सकते हैं, और अगर आप किसी शख्स को हलाक करोगे तो ये कोई जुर्म नहीं होगा। और इनमें छः सूरतें हैं। पहली सूरत जब आपको मौत का ख़दशा हो, दूसरी ज़रर शदीद का ख़तरा हो, तीसरी ज़िना बिल जबर का ख़तरा हो, चौथी खिलाफ वज़ा फ़ितरी यानी अननेचुरल सेक्स का ख़तरा हो, पांचवी किडनैपिंग का ख़तरा हो, छठी हब्स बेजा में रखने का ख़तरा हो, तो आप उस शख्स को हलाक कर सकते हैं। यह हो गया जी आपका दफ़ा निन्यानवे और सौ। अभी आप समझे जी एक सौ सात इआनत की तारीफ। इआनत का मतलब शामिल होना, मदद करना, अबेटमेंट इसको कहते हैं अंग्रेजी। आप किसी शख्स को की मदद करते हैं, उसको उकसाते हैं, उसको मशवरा देते हैं कि करो जी, कर लो आप ये जुर्म कर लो, मारो मारो फलाने को, तो ये इआनत है। इआनत का क्या है? इआनत आसान अल्फाज में हम कहें ना तो आप किसी शख्स को करते कहते हैं ना कि फलाना जुर्म करो, तो ये इआनत है। अच्छा, इआनत एक सौ सात दफ़ा बहुत ज़्यादा इसकी बहुत बड़ी स्कोप है। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जो था ना, ex prime minister of Pakistan, उसको जो सज़ा सुनाई गई थी ना वो एक सौ नौ में थी। उसका जुर्म क्या था? एक सौ सात इआनत उसने की थी। मोहम्मद खान में एक शख्स था, उसकी मर्डर हुई थी और उसमें उस पर के ख़िलाफ़ उस पर एफ आई आर ये था कि ये आपकी ईमा पे हुई, क्योंकि भुट्टो ने तो ख़ुद एस एम जी उठा के किसी को तो नहीं मारना था, वो तो प्राइम मिनिस्टर था, तो उसने तो मारना नहीं था किसी को, उसने तो किसी से मरवाना था। सपोज़ इस तरह लोग करते हैं, जो बड़े बड़े वडेरे लोग होते हैं, जो पावरफुल लोग होते हैं, वो तो ख़ुद किसी को नहीं मारते। तो फिर उस शख्स को आपने किस तरह सज़ा देनी है? आपने इंडियन मूवीज़ में देखा होगा, अमरीश पुरी ख़ुद किसी को तो गोली नहीं मारता, वो तो किसी को भेज देता है, किसी सरफिरे को। तो फिर एक सौ सात जो दफ़ा है ना, ये इसीलिए हैं ताकि जो एक्चुअल क्रिमिनल हो, जो काम करवाने वाले लोग हों, वो बच न जाए। ये इआनत हो गई जी। अच्छा, एक सौ नौ में इसकी सज़ा है, लेकिन सज़ा क्या है? सज़ा वही है जिस जुर्म में इआनत हो जाए। अगर तीन सौ दो में इआनत हो गया तो सज़ाए मौत, यानी इआनत की अपनी कोई सज़ा नहीं है। अदालत अदालतों की पीएलडीज़ में मैंने पढ़ा ना कि जो जिस शख्स ने जिस जुर्म में इआनत की उसने एक्चुअल में वो जुर्म कर दिया। अच्छा, इआनत यूएसए से भी हो सकती है, यूके से भी हो सकती है, ऑस्ट्रेलिया से भी हो सकती है, रशिया से भी हो सकती है, चाइना से भी हो सकती है, जापान से भी हो सकती है, न्यूजीलैंड से भी हो सकती, दुनिया के किसी भी कोने से भी हो सकती। यानी आप कोई शख्स जो है ना यूएस में बैठ के किसी को कॉल कर सकते हैं कि फलाना को टपका हो, तो जाके उसको मार देते हैं, तो उसने इआनत कर दी। तो इआनत का स्कोप बहुत बड़ा है और इसकी सज़ा यही है। अच्छा, इसमें जो शर्त वाली बात लिखी गई है आपकी किताब में ना, कि मगर शर्त यह है कि माँ के सिवाय इकराह ताम की सूरत के बाब सोलह दो सौ निन्यानवे ता दो सौ सतहत्तर में किसी जुर्म की इआनत करने वाले ऐसे जुर्म के लिए मिसरा करदा सरात करदा, मतलब मेंशन, इसको हम मेंशन कहते हैं, या जिसमें उसकी ज़िक्र हो, ताज़ीर बमशमूल मौत की सज़ा का मुस्त। क्या मकसद है इसका, ये कह रहे। अच्छा, बाब सोलह क्या है? बाब सोलह जो है ना पीपीसी में, वो इंसानी जिस्म के ख़िलाफ़ जराइम है, चाहे आपने इंसानी जिस्म को मार दिया या ज़ख्मी कर दिया। तो ये सज़ाएँ कहाँ से शुरू होती हैं? दो सौ निन्यानवे से दो सौ सतहत्तर तक पीपीसी में। दो सौ निन्यानवे से दो सौ सतहत्तर तक जितनी भी दफ़ात है ना, वो इंसानी जिस्म को ज़रर पहुँचाने, उसको मारने, हलाक करने के मुतालिक है उसकी सज़ाएँ। तो यहाँ पर थोड़ी स्ट्रिक्ट बात की गई है कि अगर ऐसी सिचुएशन हो ना तो फिर उस शख्स की वही सज़ा होगी, वो चीज़ सज़ाए मौत भी हो सकती है और ताज़ीर भी हो सकती है। यानी सपोज़ किसी शख्स ने किसी शख्स को ज़ख्मी कर दिया, शज्जा का पहुंचा दिया, तीन सौ सैंतीस कर दिया जी, तो उसकी भी वही सज़ा होगी जो वहाँ पे थी। अच्छा, ये माँ सिवाय क्यों लिखा है? माँ सिवाय इकराह ताम क्यों लिखा है? क्योंकि इकराह ताम में ना, इकराह ताम में जो दो करेक्टर थे ना, तो उसमें एक करेक्टर की सज़ा जो है वो कम है और दूसरे की ज़्यादा है, वहाँ पर बैलेंस नहीं, बाकी हर जगह पे बैलेंस होगी। यानी इकराह ताम में ना अगर किसी शख्स ने इकराह ताम कर दिया ना, तो जो शख्स जुर्म करने वाला है ना उसकी उसकी सज़ा कम है, जो करवाने वाला है उसकी सज़ा तीन सौ दो है।
इकराह नाकस अगर किसी शख्स ने किया ना, जो करने वाला है ना उसकी सज़ा तीन सौ दो है, जो करवाने वाला है उसकी सज़ा कम है। ये मैं पढ़ा चुका हूँ बी वन में डिटेल में। तो इसको एक्सेप्शन दी गई है और इसके अलावा जो दफात है उसमें वही सज़ा है। यह हो गया जी आपका एक सौ नौ। एक सौ सात में इहानत की तारीफ, एक सौ नौ में इसकी सज़ा है। आप जी आगे एक सौ छियालीस बलवा की तारीफ। बलवा का माना है फसाद करना, और करने वाला फसादी होता है, यानी कोई शख्स जो फसाद करता है ना उसको को क्या कहते हैं? फसादी। जिस तरह दहशतगर्द को क्या कहते, दहशतगर्दी करने वाले को क्या कहते हैं? दहशतगर्द। तो जब कोई मजमा खिलाफ कानून जब तोड़ फोड़ शुरू करते हैं ना, वायलेंस शुरू करते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? बलवा। ये एक सौ छियालीस में इसकी तारीफ है। एक सौ सैंतालीस में बलवा की सज़ा है। क्या सज़ा है जी? दो बरस के जुर्माना या दोनों सज़ाएँ हो सकती। एक सौ सैंतालीस में इसकी सज़ा है। एक सौ अड़तालीस में मोहलिक हथियार से मुसल्लह होकर बलवा। अच्छा, मोहलिक हथियार क्या होता है? डेडली वेपन जिसको हम कहते हैं, जिससे मौत वाक़ हो सकती है। डेडली वेपन कौन से होते हैं? जिसमें आप किसी को मारो तो मर जाता है, तो ये डेडली वेपन है। अगर किसी बलवे बलवा में जो लोग शरीक है उनके हाथ में डेडली वेपन है ना, तो फिर उसकी सज़ा तीन साल एक सौ अड़तालीस में या जुर्माना या दोनों सज़ाएँ हो सकती। अच्छा, अगर किसी मजमा खिलाफ़ कानून में लोगों के पास हाकी हो ना, हाकी, तो क्या ये हो सकती है डेडली वेपन? हाकी तो वेपन की तारीफ में नहीं आती, लेकिन आप किसी को सर पे मारो तो तो मर जाएगा। तो यस, ये डेडली वेपन में शामिल है। मैं एक अदालत के डिसीजन पढ़ के आपको बता रहा हूँ। डेडली वेपन हर वो वेपन है ना जिसको आप अगर इस्तेमाल करोगे कोई शख्स मर सकता है। तो हाकी से आप किसी की सर को मारो, क्या हो जाएगा? वो तो बढ़ जाएगा। तो ये शामिल। अच्छा, एक सौ उनचास में क्या है? एक सौ उनचास में वैसे बेसिकली सिर्फ ये बताया गया है कि जितने भी लोग मजमा खिलाफ़ कानून में शामिल हैं ना, तो सबको एक जैसे सज़ा दी जाएगी। और चौंतीस से एक सौ उनचास में फ़र्क भी तादाद का है। चौंतीस में तादाद दो से चार तक होती है और एक सौ उनचास में पाँच से पाँच करोड़ तक हो सकती है या उससे भी ज़्यादा, जितनी आपको गिनती आती। Let me repeat this lecture. इसमें हमने दो सौ निन्यानवे, सॉरी निन्यानवे, सौ, एक सौ सात, एक सौ नौ, एक सौ छियालीस, एक सौ सैंतालीस और एक सौ अड़तालीस दफात पढ़े। सबको मैं एक एक स्टेटमेंट, एक एक सेंटेंस में कंक्लूड कर रहा हूँ। दफ़ा निन्यानवे में वो हदूद बताए गए हैं जब आपको हक़ हिफाज़त खुद इख्तियारी हासिल नहीं, जब आपको हलाकत या ज़रर शदीद का ख़तरा ना हो, जब सरकारी मुलाजिम अपनी ड्यूटी के एतबार से अमल कर रहा हो, जब कोई प्राइवेट शख्स सरकारी ड्यूटी की आ, सरकारी मुलाजिम की हुक्म पर अमल कर रहा हो, या कोई आपके पास इख्तियार हो, आपके पास टाइम हो कि आप सरकारी मुलाजिम से मदद ले रहे तो आपको हक़ हिफाज़त ख़ुद इख्तियारी हासिल नहीं। दफ़ा सौ में छः सूरतों में आपको हक़ हिफाज़त ख़ुद इख्तियारी हासिल है। पहली है हलाकत का ख़दशा, ज़रीर शदीद का ख़दशा, ज़िना बिलजबर का ख़दशा, ख़िलाफ़ वज़ा फितरी का ख़दशा, अगवा करने का ख़दशा और हब्स बेजा में रखने का ख़दशा। एक सौ सात में इहानत की तारीफ़ है, एक सौ नौ में उसकी सज़ा है। सज़ा क्या है जी? जो जुर्म किया वही सज़ा है। एक सौ छियालीस में बलवा की तारीफ़ है, एक सौ सैंतालीस में उसकी दो साल सज़ा है। एक सौ अड़तालीस में मोहलिक हथियार से मुसल्लह बलवा होने की स, की तारीफ़ और साथ ही तीन साल सज़ा है। एक सौ उनचास में मजमा खिलाफ कानून या बलवे के जितनी भी लोग हैं सबको शाम सबको एक जैसे कसूरवार ठहराया गया है।